चलिए बनाते हैं आज बहुत ही बढ़िया सा एक चम्मच कॉर्नफ्लावर से आलू का स्नैक्स। तो करना क्या है, ये मैंने कुछ आलू ले लिए हैं, इनको अच्छी तरीके से धो लेना है और फिर इनको काट लेना है। तो ये आलू छिलके समेत ही कटेंगे।
यहाँ पर मैंने पानी रख दिया है बॉईल होने के लिए और अभी हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच नमक। अच्छे से मिक्स कर देना है। और इधर मैंने ये ट्रे पर सिल्वर फॉइल भी लगा लिया है।
सो देखिए फ्रेंड्स, पानी हमारा बॉईल हो गया है। तो अभी हम इसमें आलू डालेंगे। आलू इस तरीके से काटने हैं जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो।
एक बार इनको चला देंगे जिससे कि नमक सभी आलूओं में लग जाए और पाँच मिनट के लिए इनको बॉईल कर देते हैं। सो देखिए फ्रेंड्स, आलूओं में बॉईल आ गया है। तो अभी मैं गैस बंद कर दूंगी और इनको एक स्ट्रेनर में डाल देती हूँ। अभी इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, एक चम्मच मैदा, आधी चम्मच नमक। थोड़ा सा नमक हमारा आलू बॉईल करते वक्त भी हमने डाला था, तो ध्यान रखें इस चीज़ का। आधी चम्मच काली मिर्च, आधी चम्मच चिली फ्लेक्स, आधी चम्मच ओरिगेनो, आधी चम्मच चंकी चाट मसाला, नींबू, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, हरा धनिया। फ्रेंड्स, इन सबको ना अभी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो इस तरीके से उछाल कर भी कर सकते हो आप, बहुत आराम से हो जाएगा। और इधर तंदूर को भी पाँच मिनट के लिए पहले प्री हीट कर लेना है। तो ये मैंने प्री हीट के लिए लगा दिया है पाँच मिनट के लिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे मसाले आलूओं पर अच्छी तरीके से मिक्स हो गए हैं। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो हल्का फुल्का सा इसमें पानी का छींटा लगा लेना, जिससे कि मसाले सारे आलूओं पर चिपक जाएं। और ये मैंने तंदूर की ट्रे निकाल ली है। तो अभी हम एक एक आलू लेकर इस तरीके से इस पर फैलाते जाएंगे और पूरी ट्रे को हम इस तरीके से भर लेंगे। सो देखिए फ्रेंड्स, सारे मैंने potato wedges इस पर लगा दिए हैं। तो अगर आपका मन करे तो आप इसमें थोड़ा बहुत ऑयल या बटर इसमें डाल सकते हो, और अगर आपका बिना बटर के खाने का मन है तो आप इसमें बटर या ऑयल ना डालें, ये आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड है। सो मैं यहाँ पर थोड़ा सा ये बटर डाल रही हूँ, ये अभी मेल्ट होकर सारे में पहुँच जाएगा। चलिए अभी हम ट्रे को तंदूर में लगा देते हैं, जो कि हमने प्री हीट के लिए लगा रखा है। ये देखिए, ये तंदूर भी गर्म हो चुका है। तो बस अब हम इसको इसमें इंसर्ट कर देते हैं। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। सो देखिए फ्रेंड्स, बटर बिल्कुल मेल्ट हो गया है और ये सारे में पहुंच जाएगा। तो इनको अच्छी तरीके से सिकने देते हैं।
तो अभी मैंने तंदूर थोड़ी देर के लिए बंद कर दिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है। तो बस बीच बीच में हमें थोड़ा तंदूर को बंद करना होता है और फिर लगे हल्का सा ठंडा हो गया है तो फिर इसे खोल दीजिए। फ्रेंड, दस मिनट हो गए हैं इनको। तो अभी मैं पहले तंदूर बंद कर देती हूँ। तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया सीख चुके हैं ये, लाल लाल रंग आपको दिखाई दे रहा हुआ। तो बहुत बढ़िया बन जाते हैं। और आपको ऑयल डालना है नहीं डालना वो आपकी चॉइस है। मैंने इसमें बटर डाला है। तो बहुत टेस्टी हमारे ये potato wedges बनकर तैयार हो चुके हैं। चलिए मैं ट्रे को बाहर निकाल लेती हूँ। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हो, आप इसे हरी चटनी के साथ भी खा सकते हो या फिर आप इसे मायोनीज के साथ भी खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा छोटा सा वीडियो। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।